तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ Samsung Galaxy की या बोल सकते हैं Samsung मोबाइल की थ्री hidden setting या तीन सीक्रेट सेटिंग बताने वाला हूँ, जिसको आप इनेबल करने के बाद उसके अंदर भी आपको सीक्रेट फीचर्स मिलने वाले हैं या हिडन फीचर्स मिलने वाले हैं। कहाँ ये सेटिंग मिलेगी, कैसे उसको यूज़ करेंगे, कैसे उसको इनेबल करेंगे, तो एक एक चीज़ बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको तीन hidden settings बताने वाला हूँ। जो सबसे पहले हिडन सेटिंग होती है वो है गैलरी के अंदर। तो उसके अंदर आपको गैलरी के ऐप में जाना है। गैलरी ऐप में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ थ्री डॉट्स में, या सॉरी गैलरी ऐप में जाने के बाद आपको जाना है थ्री लाइन्स में, यहाँ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे जाना है अबाउट वाली गैलरी ऑप्शन पे। यहाँ पर आपको क्या करना है, जो वर्जन लिखा हुआ ना, यहाँ पर आपको थर्टीन बार टैप कर लेना है। थर्टीन बार आप यहाँ पर टैप करेंगे तो एक हिडन फीचर आपका इनेबल हो जाएगा जिसका नाम है गैलरी लैब्स। आपको दिख रहा होगा नीचे ये गैलरी लैब्स करके यहाँ पर रिटर्न हो जाएगा। ये पहले रहता नहीं, मैं आपको एक बार इनेबल करके बता दूँ। जैसे मैंने यहाँ पर इसको ऑफ कर दिया, ऑफ करूँगा तो ये नीचे से हट गया है। वापस आपको अबाउट गैलरी में जाना है, वर्जन पर जाके आपको थर्टीन बार यहाँ पर टैप करना है। तो आप देखेंगे इनेबल हो चुका है लैब गैलरी। अब बाहर आके देखेंगे तो ये आपको दिख जाएगा गैलरी ऐप। इसके अंदर भी बहुत सारे हिडन फीचर्स रहते हैं। अगर आपको देखना है कि इसमें क्या-क्या हिडन फीचर रहते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, तो उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगा, चाहे तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। उसके बाद जो सेकंड बताने वाला हूँ दोस्तों, उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको ये नीचे की तरफ आएंगे अबाउट फ़ोन में, वहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शन के बारे में बताने वाला हूँ। ये बहुत लोगों को पता होगा डेवलपर सेटिंग जो कि हर एंड्रॉइड मोबाइल में होती है, उसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा, अबाउट फ़ोन में जाना है। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको जाना है सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में। सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर बिल्ड इन नंबर पर और यहाँ पर आपको सेवन बार टैप करना है। जैसे ही आप सेवन बार टैप करेंगे आपका मोबाइल का आपको पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद आप बाहर आएंगे तो आपको ये दिख जाएगा डेवलपर ऑप्शन। इसके अंदर भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं जिसके लिए मैंने वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों थर्ड बताने वाला हूँ, वो भी बहुत काम का है। वो क्या होता है, अगर मान लो आपके मोबाइल में कोई आपको दिक्कत आ रही है और आपको अपने Samsung मोबाइल वालों को देना है या बोल सकते हैं Samsung के सर्विस सेंटर पर आपको लॉग भेजना है या उनको वो भेजना है, एरर भेजना है, तो उसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको ये जाना है अकाउंट्स वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, अकाउंट्स एंड बैकअप का, वहाँ जाना है। वहाँ जाने के बाद आपको स्मार्ट स्विच के अंदर जाना है, यहाँ पर bring data from all data, ये कोई सा भी आप यहाँ पर कर लेना है। पहले आपको इसको डाउनलोड करना होगा तब ये आगे जाएगा, आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद यहाँ जाना है थ्री डॉट्स पे। थ्री डॉट्स पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ सेटिंग्स पे, सॉरी थ्री डॉट्स पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ सेटिंग्स पे। सेटिंग में जाने के बाद जाना है अबाउट इस पे, अबाउट स्मार्ट स्विच पे, और यहाँ पर आपको उसको टैप करना है। जैसे ही आप यहाँ पर टैप करेंगे सात से आठ बार आपको यहाँ पर टैप करना है तो एक यहाँ पर ऑप्शन खुल जाएगा। आप देख रहे होंगे सेंड लॉग डाटा करके। यहाँ पर आपको अपना मेल आईडी डालना है, जो भी जिससे आपने Samsung की आईडी बना रखी है, और उसमें होगा क्या, जो भी आपके मोबाइल की प्रॉब्लम होगी वो Samsung को चली आएगी और वहाँ से आपको रिप्लाई आ सकता है जो भी आपका प्रॉब्लम होगा। तो ये यूज़ कर सकते हैं या बोल सकते हैं यही थ्री hidden settings थी जो कि मैंने आपको बताई। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसको मेरी वीडियो कुछ कमी तो डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या हो सके तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और मेन चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।